नमस्कार दोस्तों, इस बार बीएसटीसी के अंदर हमें कॉलेज प्राप्त करके रहना है और कॉलेज अगर हमें प्राप्त करना है तो reasoning के अंदर हमें 50 में से 50 अंक प्राप्त करने हैं दोस्तों। इसी को लेकर हमारी ये क्लासेस शुरू की गई है दोस्तों, जिसका अंदर हमारा टारगेट है कि 50 में से 50 क्वेश्चन सही करें और टारगेट अंक 150 में से 150, क्योंकि एक क्वेश्चन 3 अंक का रहता है दोस्तों। दो टॉपिक हमने देख लिए थे reasoning के, तीसरा टॉपिक लेकर आया हूं रक्त संबंध परीक्षण, blood relation test. आपके पेपर के अंदर 3 से 4 क्वेश्चन इस टॉपिक के आते हैं दोस्तों, और ऐसा टॉपिक बहुत ही सिंपल टॉपिक दोस्तों, जिसको मात्र चंद सेकंडों के अंदर आप उत्तर निकालोगे। 9 प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं यहां पर, 9 प्रकार के क्वेश्चन, एक एक प्रकार का क्वेश्चन है। मैं एक एक क्वेश्चन लेकर आया हूं हर प्रकार से, उनको आप सोल्व कीजिए, आपको पता चल जाएगा कि आपका स्टैंडर्ड क्या रहेगा, कितना क्वेश्चन है वो किस स्तर का आपको देखने को मिलने वाला है। बाकी की क्लासें आप अटेंड कर सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर, BSTC Reasoning के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर आपको क्लासें मिल जाएगी। अब आपको कमेंट करके बताना है कि सभी विषय की क्लासें शुरू कर दे क्या आज से, तो आप कमेंट करके बता दीजिए मेरे को। आज हम देखेंगे रक्त संबंध। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। क्या होता है रक्त संबंध? पहले मैं आपके सामने ये क्वेश्चन है, इसके क्वेश्चन को हम बाद में सोल्व करेंगे। पहले ये रक्त संबंध क्या होता है इसके बारे में जानकारी दे देता हूं आपको। रक्त संबंध हमारा, आप खुद है ना, आपका अपने पूर्वजों के द्वारा जो रिलेशन बनाया गया है, आपके माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, चचेरे भाई बहन, चाचा चाची, ताऊ ताई, तो ये जो रिलेशन बनाया गया ना, इस रिलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। अब सीधी सी बात है, रिलेशन है, आपको पता है, आपको पता है कैसे क्वेश्चन आएंगे। ये क्वेश्चन दिया गया आपके सामने, इसको सोल्व कैसे करना है, तो इसके अंदर खुद को एक मानना होगा, खुद को इस क्वेश्चन में घुसाना होगा, खुद को क्वेश्चन के अंदर घुसना होगा। जो भी क्वेश्चन हो उसको अपने ऊपर लागू कर लो आप, उत्तर बहुत आसानी से और सही उत्तर आपको मिल जाएगा। थोड़ा सा ध्यान रखना आपको, जो भी क्वेश्चन मिले उसको अपने ऊपर लागू करो, अपने ऊपर लागू करते आपको आसानी से उत्तर मिलेगा। समझ गए? बाकी ये 9 प्रकार के क्वेश्चन है ना, ये आप देख लेना, इनसे बाहर आपको क्वेश्चन नहीं मिलेगा, इसी प्रकार का क्वेश्चन एग्जाम में मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे सोल्व करने का प्रयास कीजिएगा आप।
चित्र बनाकर करना है हमें, डायग्राम बना के इसका उत्तर निकालने का हम प्रयास करेंगे और कम समय में दोस्तों। देखिए ए व बी बहने हैं, ए व बी क्या है? बहने। ए व बी क्या है यहां पर? बहने बताया गया इन दोनों को। ये दोनों क्या है? बहने हैं दोस्तों। आ गया समझ में? आगे देखिए, सी है ना वो एक का भाई है। सी है ना आपका ये, ये किसका है? एक का भाई है। सी ए का भाई। क्वेश्चन को जैसे क्वेश्चन बोल रहा है वैसे ही डायग्राम बनाई जाती। आगे देखिए, डी ई का भाई है। डी है ना डी, वो ई का भाई है। कोई रिलेशन, कोई रिलेशन नहीं मिल रहा है यहां पे। तो अगला पढ़िए, इसको छोड़ दीजिए एक बार, इसको आप हटा लीजिए। ई बी की बेटी है, ई है ना ई, ये किसकी बेटी है? बी की बेटी है, की बेटी बनाते जाइए। अभी आ गया तो डी ई का भाई है, डी है ना डी, ये किसका है? ई का भाई है। क्या है? भाई का भाई। ये हमारा डायग्राम बन गया यहां पे, समझ गए यहां पे, समझ गए। अब देखिए आगे, तो डी की मौसी कौन है? यहां पे पूछा क्या आपको कि डी की मौसी कौन है? बहुत आसानी से समझने का प्रयास कीजिए, डी की मौसी कौन है यहां पे, यह पूछा गया आपसे। देखिए ए का भाई सी, ए और बी बहने, ए और बी बहने। अब देखिए यहां पे बी की बेटी ई है, बी की बेटी ई है। ध्यान दीजिए, थोड़ा सा समझिए इसको। ये दोनों तो बहनें आपकी, ये और ये, ये इसकी बेटी हो गई, बी की बेटी है तो ये क्या हो गई? इसकी मौसी हो गई। ए मौसी हो गई ना ई की, हो गई ना। अब देखिए यहां पे थोड़ा सा दिमाग लगाइए आप, थोड़ा सा दिमाग लगाइए दोस्तों, थोड़ा सा दिमाग आराम से। ई का भाई डी है और डी का मैं पूछा क्या डी की मौसी, तो डी की मौसी कौन हो गई? ए हो गई। ये तो आपस में भाई है ना, ये बेटी है, ये भाई है इसका, ये बहन, ये भाई हो गए ई और डी। थोड़ा कलर चेंज कर लूं जिससे आसानी से समझ में आ जाए। ये तो हो गई बहन, ये हो गया भाई, इसकी बेटी है ये, जबकि ये दोनों बहनें, तो ई की मौसी ए है और डी की भी मौसी ए है। क्या आया ना उत्तर आसानी से? तो यहां पे डी की मौसी कौन है? ए है आपकी। तो ये रहा ऑप्शन तीन, ए क्या रहेगी? डी की मौसी रहेगी। शायद आप पहली बार जो reasoning है इसमें घुसे हैं, क्योंकि अभी ट्वेल्थ तक आपके कहीं पर reasoning आई नहीं थी, तो ये ऐसे क्वेश्चन है ना वो आपको बहुत ही कठिन लगते होंगे। लेकिन मित्रों ये नौ प्रकार के आप क्वेश्चन देखो, फिर इसी प्रकार आप अपनी किताब आपके पास जो गाइड है उससे क्वेश्चन सोल्व करने का प्रयास करना, बहुत ही सिंपल उत्तर मिलेंगे आपको इनके।
यह हो गया पहला। अब चलिए दूसरे क्वेश्चन में, दूसरे टाइप का क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, यदि कमल कहता है कि, यदि कमल कहता है तो सबसे पहले यह बन गया हमारा कमल, यह हो गया हमारा कमल यहां पे कि रवि की मां, क्या कह रहा है, रवि की मां, ये रहा रवि, देखिए रवि, ध्यान से देखना, रवि की मां, ये रही रवि की मां, ध्यान दीजिए, रवि की मां मेरी मां की इकलौती बेटी है, तो ये कमल की मां, कमल की मां, कमल की मां, ये हो गई कमल की मां, ये हो गई रवि की मां। अब कहता क्या है कि रवि की जो मां है ना, रवि की मां, ये मेरी मां की इकलौती बेटी है, मेरी मां की इकलौती बेटी है, इकलौती बेटी है। तो कमल रवि से किस प्रकार संबंधित है? कमल की मां की, ध्यान से देखिए इसको, कमल की मां की इकलौती बेटी, देखिए कमल की मां है ये, इसकी इकलौती बेटी है ये, समझे आप यहां पे, ये इकलौती बेटी हो गई ना, हो गई। थोड़ा कलर चेंज करता हूं फिर समझाता हूं थोड़ा सा, देखिए आराम से। कमल की मां की इकलौती बेटी हो गई ये आपकी, हो गई ना दोस्तों। तो यहां पे देखिए ये क्या हो गई, कमल की बहन हो गई, कमल की क्या हो गई, बहन हो गई, कमल की क्या हो गई, बहन हो गई। अब देखिए ये कमल की बहन और रवि की क्या है, ये मां है। अब पूछा क्या है, रवि है, रवि से किस प्रकार, कमल है वो रवि से किस प्रकार संबंधित है। देखिए ये बहन का बेटा है, कमल के बहन का बेटा हो गया ये, कमल के बहन का बेटा हो गया रवि, तो रवि के कमल क्या लगेगा, मामा लगेगा। क्या लगेगा, मामा। आया समझ में? शायद दूसरा क्वेश्चन है, अभी आपको समझ में नहीं आ रहा है ये, लेकिन डायग्राम बनाओ बहुत आसानी से समझ में आ गया, आ जाएगा। बोल रहा हूं मित्रों, ये नो क्वेश्चन देख लो आप। तो यहां पे चार नंबर ऑप्शन मामा, ऑप्शन चार है, सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, थोड़ा ध्यान से देखना है यहां पे। सुरेश के बारे में शोभा ने कहा, यह आपकी शोभा, यह हो गई शोभा। ये किसके बारे में कह रही है, सुरेश के बारे में। किसके बारे में, सुरेश के बारे में। देखिए शोभा, सुरेश के बारे में शोभा ने कहा कि उसके भाई का पिता, यानी उसका ये भाई हो गया, सुरेश के भाई का पिता, यह हो गया का पिता, हो गया पिता, का पिता मेरी दादी का एकमात्र बेटा है। यह हो गई शोभा की दादी, शोभा की दादी, यह हो गई दादी की दादी का एकमात्र बेटा है। समझना इसको, दादी का एकमात्र क्या है? बेटा है। तो बताइए कि शोभा का सुरेश से क्या संबंध है? देखिए ध्यान से समझना थोड़ा सा। सुरेश का भाई, सुरेश का भाई का पिता, यानी सुरेश का भी पिता हो गया, हो गया ना दोस्तों। ये सुरे, सुरेश का भी पिता हो गया और सुरेश के भाई का पिता है, तो सुरेश का भी क्या हो गया? ये पिता ही हो गया, हो गया ना पिता। अब कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा, जिसे आसानी से समझ में आ जाए। थोड़ा ध्यान से देखिए, यहां पे एक एक जानकारी आपके लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब देखिए आगे, आगे क्या कह रहा है, शोभा की दादी का एकमात्र पुत्र, शोभा की दादी का एकमात्र पुत्र है। यहां पे दादी है ना, दादी, इसका एकमात्र पुत्र है, एकमात्र पुत्र, दूसरा पुत्र नहीं है, समझे आप। तो शोभा का भी ये क्या हो गया? पिता ही हो गया। मतलब सुरेश और शोभा क्या हो गए? भाई बहन हो गए, भाई बहन। तो सुरे, अब यहां पे पूछा क्या गया है कि शोभा का सुरेश से, शोभा सुरेश की क्या हो गई? बहन हो गई। आ गया ना उत्तर, ये रहा ऑप्शन तीन है जो यहां पे क्या रहेगा आपका, सही रहेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए और अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे दोस्तों। एक महिला ने एक पुरुष को दिखाकर कहा, ये रही आपकी महिला। ये कौन है? महिला। इसने किसको दिखाया है? पुरुष को। ये रहा पुरुष, समझे आप यहां पे महिला पुरुष। दिखाकर क्या कहा? उसके भाई, पुरुष का भाई, पुरुष का भाई, चिन्ह से समझिए, पुरुष का भाई, पुरुष यानी उसके भाई, यानी पुरुष के भाई का पिता, का पिता। चित्र बनाइए, बहुत आसानी से हो जाएगा, बीएसटीसी आराम से कवर कर लेंगे हम। मेरे दादा, मेरे दादा या नाना का इकलौता बेटा है। ये देखिए क्या लिखा गया, मेरे दादा या नाना, तो ये रहा दादा लिख लो, नाना लिख लो, दादा का इकलौता बेटा यानी एकमात्र बेटा, एकमात्र बेटा है। तो महिला का पुरुष से क्या संबंध है? देखिए पुरुष के भाई का पिता, पुरुष के भाई का पिता, तो पुरुष का क्या हो गया? ये पुरुष का भी ये पिता हो गया। पुरुष का क्या हो गया? पिता हो गया दोस्ता, हो गया। महिला के दादा का एकमात्र बेटा, महिला का क्या हो गया? पिता हो गया। महिला का क्या हो गया? पिता हो गया। अब देखिए महिला का पुरुष से, तो देखिए महिला का भी यही पिता और पुरुष का भी यही पिता, मतलब ये भाई बहन हो गए। क्या हो गए? भाई बहन हो गए। समझिए यहां पे, तो महिला का पुरुष से क्या संबंध है? महिला पुरुष की क्या है? बहन है। समझ गए यहां पे यह बात है दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चित्रा ने एक व्यक्ति की ओर अंकित करते हुए कहा, इसकी पत्नी मेरे दादाजी के पोते की मां है। तो चित्रा उस व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है? यह रही आपकी चित्रा, यह रही आपकी चित्रा, यह रहा आपका व्यक्ति, यह रहा आपका व्यक्ति। अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसकी यानी व्यक्ति की पत्नी, यह रही पत्नी, व्यक्ति की पत्नी, दो सेकंड थोड़ा सा, यह रही पत्नी दोस्तों, आराम से बनाना आप, यह रही पत्नी दोस्तों। क्या कह रहा है? इसकी पत्नी मेरे दादाजी, ये रहे चित्रा के दादाजी, दादाजी के पोते, दादाजी के पोते, ये दादाजी और दादाजी का पोते हो गए, ये पोते की मां है, तो पोता ये है और इसकी मां हो गई ये, पोते की मां हो गई ये। तो चित्रा उस व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है? अब समझने का प्रयास कीजिए। चित्रा के दादाजी का पोता कौन हो गया? ये क्या हो गया? चित्रा का भाई हो गया, हो गया ना भाई। आगे देखिए, अब देखिए भाई की मां, भाई की मां चित्रा की क्या होगी? चित्रा की क्या होगी? भाई की मां चित्रा की क्या होगी? ध्यान रखना दोस्तों, चित्रा की भी मां होगी। अब पूछा क्या है, उस व्यक्ति से संबंध पूछा है, तो ये देखिए यहां पे, ये तो इसका पति है ना, तो ये चित्रा का क्या हो गया? पिता हो गया। चित्रा का क्या हो गया? पिता। तो पूछा क्या है, चित्रा उस व्यक्ति से, यानी चित्रा इसकी क्या है? पुत्री, बेटी। क्या है? बेटी, यानी कि पुत्री है। इस प्रकार इनको निकालना है आपको, थोड़ा समझते हुए निकालना है। आप जब एक क्वेश्चन से इनका उत्तर नहीं निकलता है, दो तीन चार पांच क्वेश्चन जब आप सोल्व करोगे ना, तो आसानी से इनका उत्तर है वो आप निकालते हुए बढ़ोगे। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर छह की ओर। एक तस्वीर की ओर संकेत करते हुए पवन ने कहा, किसने कहा? पवन ने। किसकी ओर संकेत करते हुए? तस्वीर की ओर। यह तस्वीर समझे आप यहां पे कहा, पवन ने कहा कि वह मेरे पितामह है, वह मेरे पितामह मतलब दादाजी, मेरे पितामह यानी दादाजी, ये रहे दादाजी। पितामह के एकमात्र पुत्र, के एकमात्र पुत्र, दादाजी के एकमात्र पुत्र की पुत्री है, की पुत्री है, एकमात्र, एकमात्र पुत्री, एकमात्र पुत्र। अब पूछा क्या है, वह तस्वीर पवन से किस प्रकार संबंधित है? देखिए, देखिए दादाजी का एकमात्र पुत्र यानी पवन का भी क्या हो गया? पिता हो गया। पवन का क्या हो गया? पिता हो गया। अब देखिए पवन के पिता की ये क्या हो गई? पुत्री। पवन के पिता की ये पुत्री है, मतलब ये क्या हो गया आपस में? भाई बहन। तो तस्वीर पवन से किस प्रकार संबंधित है? पवन की क्या है ये? बहन है। क्या है? बहन है। ये रहा ऑप्शन दो आपका क्या हो गया यहां पे? सही हो गया दोस्तों। तो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल से क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, आसानी से इनको आप सोल्व कर सकते हैं। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सात में। अब देखिए यहां पे हैं, एक फोटो में एक पुरुष की ओर संकेत करते हुए, एक फोटो में एक पुरुष की ओर संकेत करते हुए एक स्त्री ने कहा, यानी स्त्री कह रही है तो ये स्त्री, फोटो में कौन है? पुरुष है, तो ये आपकी फोटो यानी पुरुष हो गया, इसकी ओर संकेत करके कह रहे हैं। तो देखिए संकेत करते हुए कहा कि उसके भाई का पिता, इसके भाई का पिता, उसके भाई का पिता मेरे पितामह, मेरे पितामह मतलब दादाजी, दादाजी का एकमात्र पुत्र है, एकमात्र पुत्र है। समझिए यहां पे। तो बताइए कि वह स्त्री उस फोटो वाले पुरुष से किस प्रकार संबंधित है। देखिए, स्त्री के दादाजी का एकमात्र पुत्र मतलब स्त्री का क्या हो गया? पिता हो गया, हो गया ना दोस्तों। अब देखिए, पुरुष का भाई का पिता यानी पुरुष का क्या हो गया? पिता हो गया। पुरुष और स्त्री दोनों का पिता है मतलब आपस में क्या हो गए? भाई बहन। तो पुरुष से किस प्रकार संबंधित है? पुरुष की वो क्या है? बहन है। पुरुष की क्या है वो? बहन है। आ गया समझ में? ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। चलिए अगला थोड़ा छोटा सा क्वेश्चन आपके लिए मैं एक लेकर आया हूं, उसको समझकर आपको उत्तर देना है दोस्तों। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी। निम्न सूचनाओं के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देखिए, क प्लस ख का अर्थ होगा क ख का पुत्र, क ना वो ख का पुत्र है। क माइनस ख का अर्थ होगा क ख की पत्नी है। क गुणा ख का अर्थ होगा क ख का भाई है, और ख भाग ख का उत्तर होगा क ख की मां है। हमें यहां पे चार जो ट्रिक दिए हैं इनके आधार पर इसको सोल्व करना है, इस चीज को। A plus B plus A plus B plus स का अर्थ क्या होगा, समझे? बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन आया आपके लिए, ये आराम से सोल्व कर सकते हैं इसको। देखिए यहां पे क्या लिखा गया है, ए ब स, समझिए प्लस है, क प्लस ख का अर्थ है क ख का पुत्र है, क ख का पुत्र है, यानी ए प्लस ब, ए ना ए, ये ब का पुत्र है, पुत्र है, ब का पुत्र ए हो गया, हो गया ना दोस्तों। अब यहां पे ब प्लस से दिया हुआ है, तो ब है ना ये स का पुत्र है, स का पुत्र ब हो गया, ब का पुत्र ए हो गया, समझे आप यहां पे। तो कहने का मतलब स ए का पिता है, स ए का पिता नहीं, स ए का पुत्र स ए का पुत्र नहीं, स ए का चाचा नहीं, लेकिन देखिए स का पुत्र ब और ब का पुत्र ए, तो स ए के स क्या लगेगा? दादाजी, मतलब स ए का दादाजी है। इस प्रकार का क्वेश्चन भी बनकर आता है।
तो यहां पे ऑप्शन चार है जो आपका क्या हो गया, सही हो गया दोस्तों। तो ये आठ क्वेश्चन थे, एक क्वेश्चन था वो टाइपिंग मिस्टेक से रह गया है, तो आगे जो हम क्वेश्चन आंसर सोल्व करेंगे तो वहां पर ले लेंगे उसको। आठ प्रकार के क्वेश्चन रक्त संबंध से रिलेटेड थे ना, वो आपके सामने मैंने रख दिए। इसी प्रकार से आपको कम से कम तीस चालीस क्वेश्चन सोल्व करने अपनी गाइडों से, अपने आप रक्त संबंध आपका अच्छा हो जाएगा दोस्तों। तो ये क्लास कैसी लगी, बाकी की क्लासें प्लेलिस्ट में मिल जाएगी आपको, BSTC Reasoning के नाम से बनी हुई है। अब आपका मैं कमेंट यही चाहता हूं, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं कंप्लीट तो आज कमेंट कर देना, कल से प्रत्येक विषय की क्लास शुरू कर दूंगा। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।